हाय एवरीवन, देखिए मेरा hibiscus यानी गुड़हल प्लांट में दोबारा फूल खिलना स्टार्ट हो गए हैं, कलियां भी बनना स्टार्ट हो गए हैं। इस प्लांट में यानी काफ़ी प्लांट ऐसे भी होता है, एक बार काफ़ी फूल खिलाने के बाद रेस्ट पे चला जाता है। उस टाइम ही हमको करना क्या है, प्लांट को अच्छे से फ्लावरिंग के लिए बूस्ट करना है कि प्लांट दोबारा तीसरे बार, चौथा बार यानी बार बार कलियां बनते जाए और प्लांट में फूल खिलते रहे। इस Fertilizer जो आज का वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, इस Fertilizer आप गुलाब प्लांट में भी दीजिए। अगर आपका गुलाब प्लांट में इस टाइम इस तरह फ्लावर नहीं हो रहे हैं, प्लांट में ग्रोथ नहीं आ रहे हैं, तो इस Fertilizer को भी आप रोज़ यानी गुलाब प्लांट में दे सकते हो। तो इस वीडियो में पर्टिकुलरली मैंने hibiscus यानी गुड़हल प्लांट में फूल नहीं आ रहे हैं तो उसके बारे में बात करूंगी। जो Fertilizer आपके साथ शेयर कर रही हूँ, गुड़हल प्लांट में फूल नहीं आ रहे हैं तो 20 से 25 दिन के गैप में एक बार करके आपको दे देना है। गमले का साइज़ अनुसार आपको दे देना है। 10 से 12 इंच गमले में आपका गुड़हल का प्लांट लगा हुआ है तो एक ग्लास ये Fertilizer आपको देते रहना है 20 से 25 दिन का गैप में। और कोई बड़े गमले में आप गुड़हल प्लांट को लगा के रखे हो, जैसे 18 इंच हो गए, 20 इंच हो गए, तो आप प्लांट का मैच्योरिटी के हिसाब से 2 ग्लास भी दे सकते हो, 3-4 ग्लास भी दे सकते हो। और ज़मीन में आपका hibiscusplant लगा हुआ है तो आप काफ़ी मात्रा में इस Fertilizer को दे सकते हो। काफ़ी दिन तक आपका प्लांट का जड़ों में Fertilizer रहेगा और प्लांट में फूल लाने में बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। जैसे देखिए 10 इंच गमला है, इसलिए मैंने एक ग्लास इस Fertilizer को इस्तेमाल किया है। साथ ही साथ में देखिए मेरे पास ये 20 इंच गमला भी है, तो इस गमले में जो प्लांट है देखिए तना कितना मैच्योर है, कितना प्लांट हरा भरा है और घना है। तो इस तरह प्लांट में मैं 3 से 4 ग्लास भी दे सकती हूँ। फिलहाल तो मैंने 2 ही ग्लास दूंगी, पर मैं दे सकती हूँ। तो इस तरह गमले का साइज़ का अकॉर्डिंग ही आपको इस Fertilizer को प्लांट में देते रहना है। और देखिए ये मेरा भिंडी गुड़हल का प्लांट है और यहाँ पे देखिए बड्स बनना चालू हो गए हैं। तो इस Fertilizer बहुत ही बढ़िया रहता है जब आप hibiscusplant में अच्छा सा सनलाइट भी दे रहे हैं। जुलाई बरसात का मौसम में बारिश का पानी भी आप दे रहे हो, पर तभी भी प्लांट में फूल नहीं खिल रहे हैं क्योंकि कलियाँ अब नहीं बन पा रहे हैं आपका प्लांट में। इस प्लांट देखिए मेरा ब्लू कलर का hibiscus है, इस प्लांट में पत्तियां में थोड़ा सा कीड़ा लगा हुआ है, पर तभी भी देखिए प्लांट में कलियां बनने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए यहाँ पे आपको कलियां दिखा रही हूँ, दूसरा hibiscus दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से छोटे-छोटे कलियां आपका प्लांट में बहुत ही जल्दी बनना शुरू हो जाएगा। अगर आप सब कुछ केयर करने के बाद भी आपका hibiscusplant में कलियां नहीं बन पा रहे हैं, तभी आप इस Fertilizer को दीजिए, एकदम मैजिक के तरह काम करेगा। तो इस Fertilizer के लिए हमको क्या-क्या चीज़ चाहिए? सबसे पहले चाहिए, देखिए ये है कॉफ़ी पाउडर। एक ग्लास नाप के हिसाब से आपको बताऊं तो कॉफ़ी पाउडर आपको लेना है एक स्पून। एक स्पून कॉफ़ी पाउडर लेने के साथ साथ ही इसमें आपको पानी दे देना है। पानी डालने के बाद बहुत ही अच्छा से कॉफ़ी पाउडर को आपको पानी के साथ मिला देना है। कॉफ़ी पाउडर वाटर सॉल्यूबल है, बहुत ही अच्छा तरीके से ये बहुत ही जल्दी पानी के साथ मिल जाता है, घुल जाता है। तो इस तरीके से कॉफ़ी पाउडर को पानी के साथ घुलने के बाद हम और एक चीज़ यहाँ पे ऐड करेंगे। वो क्या चीज़ है? वो है सीवीड लिक्विड Fertilizer। ये दोनों Fertilizer का कॉम्बिनेशन में हमारा जो फाइनल Fertilizer बनेगा बहुत ही बढ़िया तरीके से प्लांट में काम करेगा। देखिए पहले सीवीड Fertilizer डाल के Fertilizer रेडी करके आपको दिखा रही हूँ। सीवीड Fertilizer यानी लिक्विड फॉर्म आपको कितना लेना है, ये भी सेम नाप पे आपको लेना है, एक स्पून। जिस स्पून का नाप में आप कॉफ़ी पाउडर लिए हो उसी स्पून का नाप में आपको लेना है एक स्पून। टी स्पून का बात नहीं कर रही हूँ फ्रेंड, स्पून का बात कर रही हूँ, तो ये चीज़ आप ध्यान पे रखिए। एक ग्लास Fertilizer हमारा रेडी हो गए हैं, पर ये जो Fertilizer रेडी हो गए हैं अभी प्लांट में देने के लिए ये रेडी नहीं है। इसके साथ हमको मिला देना है अच्छा मात्रा में पानी, तभी हम प्लांट में इस Fertilizer को इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कितना पानी हम मिलाएंगे? एक पार्ट इस Fertilizer को हमको लेना है और हमको पांच पार्ट यानी पांच गुना पानी हमको मिला देना है और हमारा Fertilizer तभी जाके रेडी हो जाएगा। यानी जो नाप रहेगा वन इस टू फाइव, यानी एक ग्लास आपको Fertilizer लेना है, उसके साथ पाँच गुना यानी पाँच ग्लास पानी और ऐड कर लेना है, तभी जाके Fertilizer प्लांट में देने के लिए रेडी हो जाएगा। तो देखिए मैं इस तरह ही जैसे आपको बताई इसी के तरह ही Fertilizer को फाइनल के लिए रेडी कर रही हूँ। मैंने जो Fertilizer बनाई उसको डाल दिया है, इसके साथ मैंने पानी मिलाऊंगी अच्छा मात्रा में, जो आपको बताई वन इस टू फाइव रेशियो में पानी मिलाने के बाद gudhal प्लांट का गमले के साइज़ का अकॉर्डिंग मैं डाल दूंगी। जैसे मैंने ये भी बता दिया आपको दस से बारह इंच गमला हो तो एक गिलास करके आपको देना है, इससे ज़्यादा देने का ज़रूरत नहीं है। और इससे ज़्यादा बड़ा गमले हो और प्लांट भी बहुत ज़्यादा बड़ा है यानी मैच्योर है, तभी आप तीन से चार ग्लास तक ही मैक्सिमम दे सकते हो।
और इस Fertilizer को आपको कितने दिन में रिपीट करना है, 20 से 25 दिन में आपको रिपीट करना है। साथ साथ में गुड़हल प्लांट को आपको अच्छा से सनलाइट भी देना है। पानी आपको तब देना है जब मिट्टी हल्का से सूख जाए, एकदम ड्राई करके नहीं देना है। देखिए एप्लीकेशन पार्ट दोबारा आपको दिखा रही हूँ। 10 इंच गमले के लिए मैंने एक ग्लास ही डाला है। इस Fertilizer में नाप थोड़ा ध्यान पे रखिए फ्रेंड्स, क्योंकि हमने यहाँ पे मिलाई coffee powder. Coffee powder soil को ज़्यादा से ज़्यादा एसिडिक बना देते हैं, तो आप कॉफ़ी पाउडर आपको ज़्यादा नहीं लेना है। जिस नाप पे बताई और जितना पानी आपको मिलाना है उसी के अकॉर्डिंग आप मिला दीजिए। पानी ज़्यादा मिला सकते हो, जो नाप आपको बताई उससे भी ज़्यादा मिला सकते हो, पर कम आपको नहीं मिलाना है। तो इसी के तरह ही आप गुड़हल प्लांट में इस Fertilizer इस्तेमाल करिए। सीवीड Fertilizer गुड़हल प्लांट के लिए बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ज़रूरी होता है। Fertilizer तो हम गुड़हल प्लांट में देते ही है, उसके साथ साथ माइक्रो न्यूट्रिएंट का कमी गुड़हल प्लांट में बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होता है। तो सीवीड Fertilizer में है तरह तरह ऑर्गेनिक माइक्रो न्यूट्रिएंट, मैक्रो न्यूट्रिएंट भी है। और प्लांट का आप लुक देखिए, इसका जो पत्तियां है, पत्तियां का चमक देखिए। तो ये सब ऑर्गेनिक चीज़ ही हम इस्तेमाल करते हैं गुड़हल प्लांट में। बहुत ही जल्दी मेरा प्लांट में फूल खिलना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे कलियां बनना ऑलरेडी स्टार्ट हो गए, आपको दिखा दिया है। तो धीरे धीरे कलियां मैच्योर होते ही प्लांट में बहुत ही जल्दी फूल आना भी चालू हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आपका hibiscus plant में आप काफ़ी केयर कर चुके हो, तभी भी प्लांट में फूल नहीं खिल रहे हैं। इस Fertilizer को जैसे मैंने आपको बताया उसके हिसाब से डाल दीजिए।
hibiscus
plant में यानी गुड़हल प्लांट में जब फूल नहीं खिलता है, हमको ध्यान पे ही रखना है कि एसिडिक सॉइल से एल्कलिन सॉइल हो गए होंगे, क्योंकि गुड़हल प्लांट में तभी फूल खिलेगा जब सॉइल इसका एसिडिक बना रहेगा। और जैसे ही आपका प्लांट में इस तरीके से छोटा-छोटा कलियां बनना स्टार्ट हो जाएगा, प्लांट को अच्छे से कोई इंसेक्टिसाइड, होममेड इंसेक्टिसाइड आप ज़रूर स्प्रे करते रहिए, नहीं तो छोटा-छोटा जो कलियां है इंसेक्ट पेस्ट का अटैक से ये मैच्योर नहीं हो पाता है, तुरंत गिर जाता है प्लांट से। तो आपका प्लांट में जब कलियां बनना स्टार्ट हो जाएगा, प्लांट में अच्छा तरीके से कोई ऑर्गेनिक होममेड इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड आप ज़रूर प्लांट में इस्तेमाल करिए। और गुलाब के लिए क्या बताऊँ, गुलाब में भी आपको प्रॉब्लम चल रहे हैं तो इस Fertilizer आप ज़रूर ज़रूर इस्तेमाल करके देखिए, बहुत ही बढ़िया जल्दी रिजल्ट आपको गुलाब में भी देखने को मिलेगा। न्यू ग्रोथ तो आते ही रहेगा, साथ में फूल खिलेगा और पत्तियां भी चमकदार रहेगा। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगे, वीडियो को लाइक शेयर करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे एक नया जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, good bye.